20 जून को बदलेगी गुरू ग्रे की चाल 21 नवंबर तक 5 राशियों की चमकती रहेगी किस्मत आने वाली 20 जून रविवार को ब्रहस्पती कुम्भ राशी में वक्री होंगे यानि टेडी चाल से चलेंगे इस राशी में गुरू 120 दिन तक यानि 18 एक्टूबर तक वक्री रहेंगे इसके बाद फिर से मारगी होंगे इस बीच गुरू मकर राशी में भी गोचर करेंगे गुरु अपनी वक्र अवस्था में मकर राशी में 14 सितमबर को प्रिवेश करेंगे और मारगी भी इसी राशी में होगे इसके बाद 21 नवंबर को गुरु फिर से कुम्भ राशी में आजाएंगे इसका असर सबी राशीयों पर भी पड़ेगा जिनमें से पाँच राशियों को फाइदा होने बाला है तो चलिए आपको बताते हैं कौन सी है वो राशियां मेश मेश राशी वालों कारक्षेतर में सफलता हासिल होगी मां सम्मान में व्रद्धी के योग बनेंगे आर्थिक स्थिती पहले से बेहितर होगी रोजगार के नए अवसर प्राप्त होंगे, नौकरी में तरक्की के भी योग बनेंगे सिंग वक्री गुरू के प्रभावसिल सिंगराशी वालों को व्यापार में मुनाफ़ा हो सकता है, जीवन साथी के साथ मतभेद हो सकते हैं बेवज़े किसी से वाद विबाद न करें, विवाह संबंधी मामले में सफलता हासिल हो सकती है, धार्मिक कारियों में रुची बढ़ेगी, संपत्ती में बढ़ोतरी हो सकती है वरेश्चिक धनलाब के भी योग बनेंगे, निवेश से लाब मिलेगा, धार्मिक कारियों में रुची बढ़ेगी धनु वक्री गुरु के प्रभाव से आपको साहस में व्रद्धी होगी, व्यापारियों को लाब हो सकता है, इस दोरान सुक्स विदाओं में व्रद्धी हो सकती है धैरे से काम लेने पर कारियों में सफलता होगी, भागे का साथ मिलेगा, अगर आपकी भी ये राशी है तो खुश हो जाएं क्योंकि आप सभी की किस्मत चमकने वाली है, कुंडिली टीवी डैस्क से दिक्षा गुपता की रिपाउट इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकॉन दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ ही अपनी राए कॉमेंट बॉक्स में सरूर बताएं धन्यवाद